नमस्कार दोस्तों, technology series के अपडेट के एक नए एपिसोड में आपका स्वागत है। आइए बात करते हैं कि टेक्नोलॉजी दुनिया में क्या नया चल रहा है। सबसे पहली खबर आ रही है iPhone 15 की तरफ से। आपको पता है iPhone 15 अभी तक लॉन्च नहीं हुआ है india में, लेकिन 22 तारीख को यानी कि 22 सितंबर को iPhone 15 लॉन्च होने जा रहा है और 23 सितंबर को जितने भी ई कॉमर्स की वेबसाइट है, अमेजोन हो, फ्लिपकार्ट हो, इन सब में iPhone 15 की सीरीज की बिक्री होनी शुरू हो जाएगी। वैसे अभी प्री ऑर्डर चल रहा है। ये एक न्यूज़ है, अपडेट है जो मैंने आपको बताना है कि iPhone 15 जो है वो लॉन्च होने वाला है। अगर आप खरीदना चाहते हो आप खरीद सकते हो। वैसे अब iPhone 15 की सीरीज में type-c port का चार्जर देखने को हमें मिला है। अब जितने भी आगे फोन्स आएंगे, जितने भी आईफोन स्मार्टफोन वगैरह आएंगे, उसमें सारे के सारे type-c port का चार्जर देखने को हमें मिलेगा। और गवर्नमेंट ने ये मैंडेटरी कर दिया है कि जितने भी आईफोन वगैरह और जितने भी आगे जितने भी फ्यूचर में फ़ोन्स वगैरह स्मार्टफोन आएंगे, उनमें सब में type-c port का चार्जर देखने को मिलना ही चाहिए। ये इसलिए भी किया गया क्योंकि मेटल्स की ये बहुत बड़ी बर्बादी होती है कि अलग-अलग फ़ोन में अलग-अलग तरीके के पोर्ट दे देना चार्जर टाइप के, तो ये मेटल्स की सबसे बड़ी बर्बादी होती है। और दूसरी बात यह है, सुन लो कि जो micro type-c के जो चार्जर आया करते थे उनमें जो पिन हुआ करती थी ना, वो ना डाउन हो जाती थी, मतलब वो दब जाते थे, तो इस वजह से जो फ़ोन था वो चार्ज नहीं होता है। और जाहिर सी बात है, अगर आपका फ़ोन चार्ज नहीं हुआ तो आप दूसरी डाटा केबल खरीदोगे अपना फ़ोन चार्ज करने के लिए, तो इस वजह से जो है ये मेटल्स की बहुत बड़ी बर्बादी हुआ करती थी। लेकिन जब से type-c charger का पोर्ट देखने को मिला तब से लोगों ने डेटा केबल खरीदने बंद कर दिए हैं, यानी कि बहुत ही लिमिटेड कर दिए हैं, क्योंकि उनका फ़ोन बहुत ही अच्छी तरीके से चार्ज होता रहता है, तो उन्हें खरीदने की कोई ज़रूरत है ही नहीं। और यही फ़र्क है micro type-c में और type-c के चार्जर के पोर्ट में। अगली खबर है chromebook के laptop की तरफ से। Google ने कह दिया है कि आपको अपडेट 10 साल तक, जितने भी आप laptop खरीदोगे चाहे वो सस्ते वगैरह हो, आपको 10 साल तक अपडेट जो है पुश करने को मिलता रहेगा, यानी कि सिक्योरिटी के बेस पर चाहे एप्लीकेशन के बेस पर आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो देखा जाए तो ये वैल्यू फॉर मनी है और आपको टेंशन लेने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। आपने देखा होगा कि 2 दिन पहले आपके फ़ोन में एक इमरजेंसी अलर्ट का मैसेज आया होगा, जिसमें सरकार ने कहा होगा कि इसे नज़रअंदाज कर दे, कि इसके ऊपर ध्यान ना दे, ये सब मैसेज वगैरह आया था। तो बहुत से लोग ये डर भी गए थे कि कहीं मेरा फ़ोन हैक तो नहीं होगा, कहीं ये, ये क्या आ गया अचानक से मेरे फ़ोन में। देखो, एक तरह से ये एक मैसेज था, एक तरह से ये नोटिस था, इमरजेंसी अलर्ट था कि ये चेक करना चाहते थे गवर्नमेंट कि अगर वो एक साथ लोगों को ये फ़ोन में मैसेज सेंड करे तो वो किस तरह से करेगी। ये एक टेस्टिंग थी कि कोई अचानक से अगर इमरजेंसी आपातकाल आ जाए तो वो किस तरह से लोगों को एक साथ मैसेज भेज पाए। और ऐसा हो सकता है कि आपको आगे भी एक दो दिन बाद ऐसा ही मैसेज आए तो आपको घबराने वाली कोई भी बात नहीं है। गवर्नमेंट फ्यूचर प्लानिंग कर रही है कि अगर ऐसा कुछ होता है तो वो किस तरह से कर पाए, ये एक टेस्टिंग है। अगली खबर आ रही है Google Chrome, Firefox, Brave browser, Opera, जितने भी ब्राउजर है मॉडर्न ज़माने के जो अभी चल रहे हैं उन सब में एक वल्नरेबिलिटी पाई गई है। वेब पी नाम से एक इमेजेस का एक फॉर्मेट होता है जो शो करने के लिए होता है अलग-अलग तरीके के वेबसाइट पर इमेजेस लोड कराने के लिए।
इसको कैसे डिकोड में पढ़ा जाता है, ये एक वल्नरेबिलिटी पाई गई है हर ब्राउज़र में। और ये घबराने वाली भी बात है कि अगर ये किसी के गलत हाथ में लग गया तो आपके पूरे सिस्टम का एक्सेस वो ले सकता है। तो आपको जितनी जल्दी हो सके अपने ब्राउज़र को अपडेट कर लेना है अपने प्ले स्टोर में जाकर, चाहे वो आपका आईओएस हो, चाहे आपका कोई भी डिवाइसेस हो, चाहे आपका पीसी हो, जो मर्जी हो, आपको अपडेट कर लेना है। वैसे अपडेट से मुझे याद आया कि मैंने एक महीने से क्रोम ब्राउज़र अपने फ़ोन में अपडेट नहीं किया है। वाओ।
अबे साले।
तो इसी के साथ आपकी आज की टेक की न्यूज़ समाप्त होती है। सावधान रहिए, सतर्क रहिए और हैक नहीं हुई है, और देखते रहिए technology and gaming YouTube channel. मैं मिलता हूं आपसे नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय। अगली खबर आ रही है Google Chrome, Firefox, Brave browser, Opera और इंटरनेट एक्सप्लोरर, वो तो चलता ही नहीं बे।